हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मैं हूं महिमा और मेरे साथ आज हम सॉल्व करेंगे कार्यपत्रक 45। यह कार्यपत्रक 16 October 2020 के लिए है। आज हम हिंदी विषय का व्याकरण वाच्य पढ़ने जा रहे हैं। वाच्य हम पहले भी पढ़ चुके हैं, ये वाच्य का भाग दो है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के शुरू करते हैं वाच्य भाग दो। बच्चों, पिछले कार्यपत्रक में हमने वाच्य सीखने की शुरुआत की थी और वाच्य के साथ साथ वाच्य के तीन भेदों, कृतवाच्य, कर्मवाच्य, भाववाच्य में से कृतवाच्य को भी जाना। आज हम कर्मवाच्य और भाववाच्य को समझेंगे। तो पिछले कार्यपत्रक में हमने पढ़ा था कि वाच्य क्या होता है। वाच्य के तीन प्रकार होते हैं, कृतवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। और कृतवाच्य क्या होता है ये हमने डिटेल में पढ़ा था। तो आज हम कर्मवाच्य और भाववाच्य को पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक और फिर सॉल्व करेंगे आज के आंसर्स। कर्मवाच्य, जिस वाक्य में कर्म की प्रधानता का बोध हो, यानी क्रिया के जिस रूप में कर्म प्रधान हो उसे कर्मवाच्य कहते हैं। यानी कि ऐसा कोई भी वाक्य जिसमें कर्म का पता चले कि कौन सा कर्म हो रहा है उसे कर्मवाच्य कहते हैं। कर्मवाच्य में क्रिया केवल सकर्मक होती है। इसमें कुछ वाक्यों में से और के द्वारा विभक्ति का प्रयोग भी होता है। तो इसमें क्या होता है, कर्मवाच्य की पहचान क्या होती है कि पहले तो इसमें क्रिया हमेशा सकर्मक सकर्मक होती है और दूसरा इसमें अक्सर करके से और के द्वारा ऐसे दो शब्दों का इस्तेमाल ज्यादा होता है। तो ऐसी दो विभक्तियां यानी से और के द्वारा का प्रयोग होता है, जिससे कि आपको आसानी से पता चल जाता है कि यहाँ पर कर्मवाच्य है। जैसे इसका उदाहरण देख लेते हैं, जैसे अक्षत से सेब खाया गया या अक्षत के द्वारा सेब खाया गया, दोनों वाक्य हो सकते हैं, अक्षत से सेब खाया गया या अक्षत के द्वारा सेब खाया गया। दूसरा उदाहरण है आ, सेब अक्षत से खाया गया या सेब अक्षत के द्वारा खाया गया। तो ये आपके दो वाक्य हैं और उदाहरण है, जिससे आपको ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ में आ गया होगा। चलिए आगे देखते हैं कर्मवाच्य के कुछ और उदाहरण। मोहन से पत्र लिखा गया, मोहन से पत्र लिखा गया, तो मोहन कौन है इसमें? मोहन करता है इसमें, और उसका कर्म क्या है? पत्र लिखना। इसलिए पत्र लिखना, पत्र क्या हो गया उसका? वो क्रिया हो गई। दुकानदार द्वारा दुकान बंद कर दी गई आदि। आदि मतलब कि दो ही उदाहरण दिए इसलिए आदि लगाए दोनों उदाहरणों के लिए। दुकानदार द्वारा दुकान बंद कर दी गई, तो दुकान बंद कर दी गई ये क्या है इसका? कर्म है, और दुकानदार कौन हो गया इसका? कर्ता हो गया। आगे बोला गया है दिए गए शब्द भंडार से इसी प्रकार आप भी कुछ वाक्य बनाकर लिखिए जिसमें कर्म की प्रधानता हो। तो आपको बोला गया है कि यहाँ पर कुछ आपको शब्द दिए गए। आपने देखा कि आपके राइट हैंड साइड पे एक बॉक्स बना हुआ है, उस बॉक्स में लिखा हुआ है रेड कलर से शब्द भंडार। उस शब्द भंडार में कुछ शब्द लिखे हुए हैं। चित्र के द्वारा गीत बनाया, लिखा, झूला, समाचार पत्र, निबंध, सपना, पढ़ा, ये शब्द दिए गए और इन शब्दों का प्रयोग करके आपको कर्मवाच्य के कुछ उदाहरण बनाने हैं और लिखने हैं। चलिए आगे देख लेते हैं भाववाच्य। भाववाच्य जिस वाक्य में भाव की प्रधानता हो या भाव की, भाव का बोध हो, भाव की प्रधानता का बोध हो, यानी क्रिया के जिस रूप में भाव प्रधान हो उसे भाववाच्य कहते हैं। यानी कि जिस क्रिया के जिस रूप में भाव का पता चलता हो उसे भाववाच्य कहते हैं। भाववाच्य में क्रिया केवल अकर्मक होती है, कर्मवाच्य में सिर्फ सकर्मक होती है, भाववाच्य में सिर्फ अकर्मक होती है। इसमें ना तो कर्ता की प्रधानता होती है ना ही कर्म की प्रधानता होती है, बल्कि क्रिया का भाव ही प्रधान होता है। जैसे अक्षत से हंसा नहीं जाता, हंसना क्या हो गया, एक भाव हो गया, इसलिए अक्षत से हंसा नहीं जाता, तो इसमें भाव की प्रधानता है। भाववाच्य के कुछ और उदाहरण नीचे दिए गए हैं। नानी जी से चला नहीं जाता, हिरण से दौड़ा जा रहा है आदि। नीचे दिए गए, इसमें भी वही बात बोली गई आपको, नीचे दिए गए शब्द भंडार से इसी प्रकार के आप भी कुछ वाक्य बनाकर लिखिए जिसमें भाव की प्रधानता हो। तो इसमें भी आपको शब्द भंडार में कुछ शब्द दिए गए हैं। सोया, बनाया, दौड़ा, से, सचिन, मांगा, पढ़ा, मुझसे, रुलाया, बहाना, ये आपको शब्द दिए गए हैं। तो आपको इसमें सिर्फ दो ही प्रश्न सॉल्व करने हैं। क्या करना है, शब्द भंडारों का प्रयोग करके कुछ वाक्य बनाने, कुछ भाव वाच्य के उदाहरण बनाने हैं और कुछ कर्म वाक्य के उदाहरण बनाने। तो चलिए शुरू करते हैं इनके उदाहरण को लिखना। उससे पहले जान लेते हैं, नीचे आपको एक मैसेज दिया गया है, कोविड के संदर्भ में उचित व्यवहार संबंधी सीएबी संदेश। दो गज अथवा छह फीट की शारीरिक दूरी का पालन करें। यानी कि आप कहीं भी जाते हैं, कहीं भी रहते हैं, तो आपको दो गज की दूरी बनाकर रखनी है अपने दोस्तों से, अपने रिश्तेदारों से और अपने परिवार वालों से भी। ठीक है, दो गज की दूरी को हमेशा बना के रखना है। चलिए शुरू करते हैं इनके उत्तर। तो चलिए शुरू करते हैं आज के उत्तर। प्रश्न नंबर एक, दिए गए शब्द भंडार से इसी प्रकार आप भी कुछ वाक्य बनाकर लिखिए जिसमें कर्म की प्रधानता हो। तो आज हम कर्म वाक्य के उदाहरण लिखेंगे। इसमें मैंने दस उदाहरण लिखे हैं, आप ये उदाहरण भी लिख सकते हैं और यदि आपको कोई अपना उदाहरण अच्छा लगता है तो आप वो भी लिख सकते हैं। नंबर वन, गीता के द्वारा चित्र बनाया गया। नंबर दो, प्रतिभा से गीत गाया गया। नंबर तीन, बच्चों द्वारा झूला झूला गया। एक झूला का मतलब है झूलने वाला झूला और दूसरे झूलना का मतलब है टहलने वाला, मतलब झूला जब आगे पीछे जाता है तो उसको कहते हैं झूलना।
नंबर फोर, समाचार पत्र पढ़ा गया। नंबर फाइव, राजू से निबंध लिखा गया। नंबर सिक्स, मेरे द्वारा सपना देखा गया। नंबर सेवन, गवाह को पेश किया जाए। नंबर एट, मुझसे चला नहीं जाता। नंबर नाइन, चोर का पता लगाया जाए। और नंबर टेन, मजदूरों द्वारा इमारत बनाई जा रही है। तो ये हैं आज के कर्म वाक्य के दस उदाहरण। अब देख लेते हैं भाववाच्य के उदाहरण। चलिए प्रश्न दो देख लेते हैं। प्रश्न दो में भी वही चीज पूछी गई है, दिए गए शब्द भंडार से इसी प्रकार आप भी कुछ वाक्य बनाकर लिखिए जिसमें भाव की प्रधानता हो, यानी कि जिसमें भाव की प्रधानता हो हर एक वाक्य में। तो शुरू करते हैं भाववाच्य के उदाहरण। नंबर एक, मुझसे सोया नहीं जाता। नंबर दो, मुझसे खाना बनाया नहीं जाता। नंबर तीन, राजू से तेज दौड़ा जाता है। नंबर फोर, सचिन से गाया नहीं जाता। नंबर फाइव, भगवान द्वारा रक्षा की जाती है। सिक्स, बच्चे को रुलाया नहीं जाता। सेवन, मुझसे बहाना बनाया नहीं जाता है। एट, मुझसे खाना मांगा नहीं जाता, सॉरी उससे खाना मांगा नहीं जाता। नाइन, वह मुझे देखकर मेरे पास आया। टेन, मुझसे अपना काम, उसने अपना काम मुझसे कराया है। तो ये है हमारे दस उदाहरण भाववाचक के। I hope आपको समझ में आए होंगे। यदि आपको समझ में आए तो आप जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। साथ ही हमारे सभी आंसर्स रिटर्न फॉर्म में हमारे Telegram Channel पर भी प्रोवाइड किए जाते हैं। हमारे Telegram Channel का नाम है MuDita IAS WaRriors। उसे ज्वाइन करके, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है, उसे ज्वाइन करके आप वहाँ से भी ये आंसर्स लिख सकते हैं। अच्छा, सभी बच्चों को कुछ ये कंफ्यूजन होती है कि मैम हम आपकी वीडियो सर्च करते हैं बट हमें आपकी वीडियो मिलती नहीं है, तो आपको वीडियो सर्च करनी कैसे है? आप किसी भी सब्जेक्ट की वीडियो अगर सर्च करते हैं, ये हमारी वीडियो है 45, hindi की वीडियो है 45 class 10th, आपको वीडियो को ऐसे सर्च करना है। सबसे पहले आपको डालना है क्लास, class 10th, आपको वीडियो सर्च ऑप्शन में जाना है, यूट्यूब खोलना है, सर्च ऑप्शन में जाना है, वहाँ पे आपको टाइप करना है class 10th worksheet 44, 45 whatever, और सब सब्जेक्ट लास्ट में डालना है। आपको सबसे पहले डालना है क्लास, नंबर टू पे डालना है worksheet और नंबर थ्री पे आपको क्या डालना है, सब्जेक्ट। तो जैसे कि आज वाली वीडियो आप सर्च करोगे तो डालोगे क्लास tenth सब class 10 worksheet 45 Hindi. ठीक है, आपको कैसे सर्च करना है? Class 10 worksheet 45 Hindi, class 10 worksheet 45 SST, ऐसे करके आपको सर्च करना है और सर्च में हमारी वीडियो आपको जल्दी से मिल जाएगी और वहाँ से आप काम कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको वीडियो को सर्च करना है। और दूसरी बात यह है कि जब भी आप वीडियो को देखने के बाद कमेंट करते हैं तो आपको कमेंट करने से पहले वीडियो को कम से कम तीन मिनट तक देखना है, उसके बाद कमेंट करना है। अगर उससे पहले आप कमेंट करते हो तो वो कमेंट हमारे पास नहीं आएगा, वो कमेंट स्पैम बॉक्स में चला जाएगा और वो कमेंट हम पढ़ ही नहीं पाएंगे। तो इसलिए आपको क्या करना है, वीडियो को सबसे पहले कम से कम तीन मिनट देखना है, उसके बाद कमेंट करना है ताकि वो कमेंट हमारे तक पहुंच सके और हम आपको रिप्लाई कर सकें। तो ये हैं हमारे सभी क्वेश्चंस और उनके आंसर्स। आई सो आपको मेरी बात आई होप समझ में आ गई होगी। यदि आ गई है तो thank you so much. Bye bye बच्चों, टेक केयर।